हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है International Affairs में। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो आइए शुरू करते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है NATO North Atlantic Treaty Organization. क्या है ये? ये एक इंटर गवर्नमेंटल मिलिट्री अलायंस है। मिलिट्री अलायंस किन देशों के बीच में? टोटल थर्टी मेंबर्स है इस ऑर्गेनाइजेशन में, जिसमें से 28 यूरोप के हैं और दो नॉर्थ अमेरिका के। नॉर्थ अमेरिका एक कॉन्टिनेंट है जिसमें दो कौन कौन से, एक यूएसए है और एक कनाडा है। कब बना था ये? वर्ल्ड वॉर टू के बाद बना था। और किससे साइन करा गया था उस समय? एक नॉर्थ एटलांटिक ट्रीटी साइन करी गई थी वॉशिंगटन डीसी में 4 अप्रैल 1949 में। मेन पर्पस क्या था इसका? यूएसएसआर को टैकल करना था, क्योंकि उस समय क्या हुआ था, जब वर्ल्ड वॉर टू खत्म हुआ था तो एक कोल्ड वॉर चालू हो गया था यूएसएसआर और यूएसए के बीच में, तो उसे टैकल करने के लिए ये ट्रीटी साइन करी गई थी। तो क्या था NATO में? NATO में कलेक्टिव सिक्योरिटी प्रोवाइड करते हैं इसके जितने भी मेंबर स्टेट्स हैं। अगर कोई भी थर्ड पार्टी NATO के किसी भी मेंबर पे हमला करेगी तो सारे के सारे कंट्रीज एक साथ आएँगे NATO के और उस थर्ड पार्टी पे वापस रिटेलिएट करेंगे, वापस हमला करेंगे। तो अगर बात करें अपन, NATO का हेडक्वार्टर्स कहाँ है? ब्रुसेल्स में, जो कि बेल्जियम का कैपिटल है। और NATO का मिलिट्री हेडक्वार्टर्स कहाँ है? यह है मोन्स में, जो कि बेल्जियम में ही है। स्टार्टिंग कब हुई थी NATO की? स्टार्टिंग हुई थी टोटल 12 मेंबर्स थे। मींस स्टार्टिंग में टोटल 12 मेंबर्स आए थे, फिर 8 times new new members add होते गए इसमें, मींस इसका एक्सपांशन होता गया। और सबसे रिसेंटली अगर बात करें तो मार्च 2020 में नॉर्थ मैसेडोनिया नाम का एक कंट्री है, उसने NATO अलायंस को ज्वाइन करा था। NATO वैसे रिकॉग्नाइज करता है कि बोस्निया और, और हर्ज़ेगोविना, जॉर्जिया और यूक्रेन भी हमारे मेंबर बन सकते हैं। साथ ही NATO ने अभी कुछ टाइम पहले 2022 की ही बात है, फिनलैंड और स्वीडन को भी इनवाइट करा है कि आप भी NATO की सदस्यता पा सकते हैं। ये सब क्यों करा जा रहा है? रशिया के एग्रेशन की वजह से करा जा रहा है, क्योंकि रशिया ने अभी करंटली यूक्रेन पे हमला करा, क्योंकि यूक्रेन ने कहा था कि हम NATO को ज्वाइन करना चाहते हैं, इस वजह से। बात करें तो एक ट्रीटी ऑफ डंकर्क साइन हुआ था फ्रांस और यूनाइटेड किंगडम में 4 मार्च 1947 में वर्ल्ड वॉर टू के बाद, और उसी समय कोल्ड वॉर स्टार्ट हो गया था। ये ट्रीटी क्यों साइन हुई थी? बिकॉज फ्रांस और यूके का पहले से ही बहुत ज्यादा वॉर्स हो चुकी थी और इनमें कभी बनती नहीं थी। बट वर्ल्ड वॉर टू के बाद उनका एक कॉमन एनिमी बन गया था जो कि सोवियत यूनियन यूएसएसआर था। इस वजह से इन्होंने एक ट्रीटी साइन करी कि साथ में हम अब एक साथ कोऑर्डिनेट करेंगे, आपस में कोई वॉर नहीं करेंगे, बिकॉज हमारा एनिमी क्या है, कॉमन है, जो कि सोवियत यूनियन है, और जर्मनी भी था उस समय, ठीक है ना। सो मार्च 1948 में इसी अलायंस को एक्सपांड करा एक और ट्रीटी के साथ, ट्रीटी ऑफ ब्रुसेल्स, जिसमें इन्होंने बेनेलक्स कंट्रीज को भी इंक्लूड करा। अब बेनेलक्स कंट्रीज में कौन-कौन सी कंट्रीज आती है?
बेनेलक्स कंट्रीज में तीन कंट्रीज आती है, नेदरलैंड्स, लग्जमबर्ग और बेल्जियम, ठीक है ना। तो इससे क्या बना, ब्रुसेल्स ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन बना दिया गया इस ट्रीटी के थ्रू, जिसे अपन कभी-कभार वेस्टर्न यूनियन भी बोलते हैं। तो ट्रीटी के थ्रू क्या हुआ, एक मिलिट्री अलायंस फॉर्म करा गया। फिर बात करी गई कि कैसे हम नॉर्थ अमेरिका को भी इंक्लूड कर सकते हैं। तो नॉर्थ अमेरिका में बात करें तो यूएसए बहुत पावरफुल कंट्री है, तो उसे भी इंक्लूड करने की बात हो रही थी। तो सबसे पहले मीटिंग कहां पर हुई, यूनाइटेड स्टेट्स में ही इस बारे में मीटिंग करना चालू करी। और सबसे इंपॉर्टेंट एक चीज वहां पर अडॉप्ट करी गई, वो था ट्रूमैन डॉक्ट्रिन। ट्रूमैन डॉक्ट्रिन क्या था, उस समय जब कोल्ड वॉर चल रहा था यूएसए और यूएसएसआर के बीच में, तो यूएसएसआर को कैसे टैकल करे, ये कोल्ड वॉर कैसे खत्म करे, मेन पर्पस था यूएसएसआर को कैसे डिस्ट्रॉय करे, वो था ट्रूमैन डॉक्ट्रिन। और सबसे इंपॉर्टेंट ये बात इसलिए थी क्योंकि यूएसएसआर किसे फॉलो करता था, कम्युनिज्म को फॉलो करता था, तो इस कम्युनिस्ट एग्रेशन को हटाना था, इस वजह से ये डॉक्ट्रिन आई थी। सो, इस टॉक्स के थ्रू क्या हुआ, at the end North Atlantic Treaty 1949 में साइन कर लिया गया था कुछ कंट्रीज के द्वारा, जैसे वेस्टर्न यूनियन। वेस्टर्न यूनियन में कौन कौन है, ये फ्रांस आ गया था, यूनाइटेड किंगडम आ गया था और बेनेलक्स कंट्रीज आ गई थी, जिसमें नेदरलैंड्स, लग्जमबर्ग और बेल्जियम थे। साथ ही साथ उसके साथ United States, Canada, Portugal, Italy, Norway, Denmark और आइसलैंड ने भी ज्वाइन कर लिया था NATO को। मिलिट्री ऑपरेशंस की बात करें तो NATO ने अभी तक कहां कहां पर मिलिट्री ऑपरेशंस करे हैं। सबसे पहले बोस्निया और हेर्ज़ेगोविना इंटरवेंशन करा था, ठीक है ना। फिर कोसोवो इंटरवेंशन करा था, ये तीन बार लिखा गया यहाँ पर, कोसो इंटरवेंशन, और फिर लीबिया इंटरवेंशन। ये कुछ मेन इंटरवेंशंस करे थे। इसके साथ और भी कुछ मिलिट्री ऑपरेशंस करे थे NATO ने। अगर NATO के मेंबर स्टेट्स की बात करें तो यहाँ पर जो डार्क ब्लू में आपको कंट्रीज दिख रही है, ये NATO के परमानेंट मेंबर्स है। जो लाइट ब्लू में है ये भी चाहते हैं NATO का पार्ट बनना, और NATO ने इनको इनवाइट भी करा है, प्रोसेस चल रही है, जिसमें ये स्वीडन है, फिनलैंड है, यूक्रेन है, ऑस्ट्रेलिया है, और ये परमानेंट मेंबर्स है कनाडा, यूएसए और साथ ही कुछ यूरोप की कंट्रीज। तो मुझे लगता है कि आपको NATO का अच्छा नॉलेज हो गया होगा। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए tata, bye bye and all the very best.